नमस्कार दोस्तों, मैं Mukesh Preet Singh फिर से आपका स्वागत करता हूं आपके अपने यूट्यूब चैनल पर। अभी तक हमने REET के अंदर इंग्लिश की तीन यूनिट, साइकोलॉजी की दो और हिंदी की कुछ ग्रामर का पोर्शन कर लिया है और मैथ के अंदर हमने यूनिट फर्स्ट और यूनिट सेकंड ऑलमोस्ट कंप्लीट कर ली है। यूनिट सेकंड के अंदर आज हमारा टॉपिक है साझा यानी Partnership. तो स्टार्ट करते हैं टॉपिक, और उससे पहले अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो ज़रूर कर लें और इस वीडियो को जितना हो सके शेयर करें अपने सभी फ्रेंड सभी ग्रुप्स के अंदर, और ख़ुद के नोट्स ज़रूर बनाएं और कमेंट करके ज़रूर बताएं वीडियो कैसी लगी। और हर एक वीडियो के लास्ट में आपसे एक क्वेश्चन पूछा जाता है जिसका आंसर आप सॉल्व करके वीडियो के अंत में और फिर कमेंट करके आंसर सही जो है ऑप्शन वो आप ज़रूर बताएं। इस वीडियो में अपने सिर्फ पांच टॉपिक करेंगे, पांच ही टाइप करेंगे साझा के। अगर आप ये पांच टाइप कर सकते हैं तो मतलब Exam में आप डेफिनेटली 99% क्वेश्चन सॉल्व कर सकते हैं साझा का। अब देखिए, साझा या साझेदारी है क्या? जब दो या दो से अधिक व्यक्ति मिलकर अपना धन लगाकर कोई व्यापार करते हैं, संयुक्त व्यापार, तो उसे ही क्या कहते हैं? साझा या Partnership. अब आपने मेन क्या ध्यान रखना है कि जो आपको मतलब व्यक्ति दिए होंगे, दो या दो से अधिक कितने भी व्यक्ति दिए हों, उनमें जो कॉमन चीज़ है, अगर सेम टाइम के लिए अगर लगा रहे हैं, तीनों बारह महीने के लिए, आठ महीने के लिए, चौबीस महीनों के लिए, तो उसे हम नहीं देखेंगे। अगर तीनों का निवेश समान है, तीनों बीस बीस हज़ार लगा रहे हैं, तो भी अपने नहीं देखेंगे। तो जो चीज़ चेंज हो रही है दोनों के अंदर, डिफरेंस जो है, जो चीज़ अलग अलग है, उसी को लेके अपने क्वेश्चन सॉल्व करेंगे। तो पहला टाइप है, पहला टाइप का क्वेश्चन ही है, यहाँ टाइप्स के अंदर सभी क्वेश्चन हैं अपने पास। पहला क्वेश्चन देखिए, ए और बी ने मिलकर बीस हज़ार और चालीस हज़ार रुपये क्रमशः ए ने बीस, बी ने चालीस हज़ार रुपये लगाकर व्यापार जो है वो शुरू किया। वर्ष के अंत में बी का लाभ दिया है, ए का ज्ञात करना है। अब देखिए इस केस में क्या है, लाभ जो है वो हमेशा जो पूंजी अपने इन्वेस्ट करते हैं उसी के अनुपात में हमें लाभ मिलता है। तो यहाँ ए और बी का आप अनुपात निकाल के देखिए, बीस हज़ार और चालीस हज़ार का एक अनुपात दो आएगा। अब ए का लाभ निकालना है, बी का दिया हुआ है, तो ए का रेशो कितना है एक, बी का कितना है दो, तो एक बटा दो आ जाएगा। जिसका लाभ पता है उसका बटा में आएगा, जिसका पता करना है उसका अनुपात ऊपर आएगा। तो यहाँ ए का पता करना है तो एक आ जाएगा ऊपर, बी का पता है बारह हज़ार रुपये लाभ है तो वो उसका डिवाइड में आ जाएगा। और उसके बाद हम मान निकाल लेंगे, कितना आएगा छः हज़ार रुपये। और अगर वैसे देखें तो इनका अनुपात है एक अनुपात दो, बी को बारह हज़ार लाभ हुआ है यानी दो हिस्सा हुआ है, तो ए का एक हिस्सा यानी उसका आधा कर देंगे अपने, तो कितना आ जाएगा छः हज़ार रुपये। ये था टाइप नंबर वन। अब टाइप टू जो है मोस्ट इम्पोर्टेंट है।
देखिए, रमेश महेश की पूंजी का अनुपात चार अनुपात सात है। व्यापार में रहने का समय नौ अनुपात बारह है। कुल लाभ तीस हज़ार है तो महेश का लाभांश यानी दूसरे वाले का लाभांश बताना है। अब देखिए, जब आपको पूंजी पता है, समय पता है, तो हम लाभ निकालने के लिए उसका जब अनुपात निकालते हैं तो इनका गुना किया जाता है कि किस व्यक्ति ने कितने समय के लिए कितनी पूंजी लगाई है। तो यहाँ पूंजी का अनुपात है चार अनुपात सात और समय का है नौ अनुपात बारह। तो जब हम लाभ का अनुपात निकालेंगे तो ध्यान रखना यही आपके काम आएगा नेक्स्ट टाइप के अंदर। और देखिए, पूंजी का और समय का जब हम गुना करते हैं तो वो अपने अनुपात जो भी आएगा वो क्या होगा, लाभ का अनुपात, कि किसी ने कितने समय के लिए कितनी पूंजी लगाई है तो उसी अनुपात में ही उसको क्या मिलेगा, लाभ मिलेगा। तो आपको लाभ का अनुपात निकालने के लिए इन दोनों का गुना कर देना है। तो चार को नौ से करोगे छत्तीस, बारह को सात से करोगे चौरासी, फिर ये कैंसिल हो जाएगा बारह के टेबल से, बारह के पहाड़े से तीन और सात पर। तो दोनों का योग कितना आ जाएगा, अनुपातों का योग तीन प्लस सात यानी दस। अब कुल लाभ दिया आपको और महेश का पूछा है, महेश यानी सेकंड वाला, तो महेश का जो अनुपात है वो कितना है, सात, लाभ के अंदर अनुपात सात है, टोटल अनुपात है दस और टोटल लाभ कितना है तीस हज़ार। तो क्या आ जाएगा, सात बटा दस गुना में तीस हज़ार यानी इक्कीस हज़ार रुपये महेश का लाभांश है। और बाकी जो नौ हज़ार है वो किसका है, रमेश का। I hope आपको ये टॉपिक अच्छा लग रहा है और टाइप भी ये अच्छा समझ आ गया। नेक्स्ट टाइप की ओर बढ़ते हैं जिसमें यही आपका फॉर्मूला यूज़ होगा। देखिए, बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये कि मिक्स ना करें आप इनको। पी क्यू आर तीनों ने कुछ कुछ पूंजी लगाकर एक संयुक्त व्यापार किया। व्यापार में रहने का समय उनका है तीन अनुपात चार अनुपात छः, समय दिया है, लाभ दिया है दो अनुपात छः अनुपात सात, तो पूंजी बतानी है। मैंने कहा था कि अनुपात के अंदर लाभ जो है वो पूंजी गुना समय के बराबर होगा, कि जितनी पूंजी जितने समय के लिए लगाई है उसी अनुपात में उसको लाभ मिलेगा। तो यहाँ मान रखना आपने लाभ कितना है दो अनुपात छः अनुपात सात, पूंजी पता नहीं, समय कितना है तीन अनुपात चार अनुपात छः। अब देखिए ये जो गुना में है तीन अनुपात छः अनुपात चार अनुपात छः, ये जब बराबर के दूसरी साइड जाएगा तो डिवाइड में आ जाएगा, तो भाग करेंगे, पूंजी का अनुपात क्या आएगा फिर दो बटा में तीन अनुपात छः बटा में चार सात बटा में छः, यानी हर एक का अपना अपना पूंजी का अनुपात आ जाएगा।
ठीक है, अब देखिए इसको सोल्व करने का तरीका क्या है। हमें पता है, हमने लास्ट जो परसेंटेज वाली वीडियो की है उसके अंदर उसका लिंक मैं दे दूंगा, यहाँ ऊपर आ जाएगा। उसके अंदर हमने क्या किया था कि अगर ऐसे रेशन रेशनल फॉर्म में आए, यानी भिन्न के अंदर आए और उसको अनुपात या प्रतिशत में चेंज करना है, तो हम क्या करते हैं उसके अंदर अनुपात समानुपात वाली वीडियो में किया था कि नीचे वालों का एलसीएम ले लेते हैं, तीन चार और छः का एलसीएम लेंगे, क्या आएगा बारह, या ऐसा नंबर जिसके अंदर तीन का चार का छः का भाग जाए, वह छोटे से छोटा नंबर, उससे इन तीनों को गुना कर देंगे, वो बारह आएगा एलसीएम। बारह से तीनों को गुना करेंगे, नीचे वाली टर्म कैंसिल हो जाएगी, ख़त्म हो जाएगी। ऊपर क्या बचेगा आपके पास, आठ अट्ठारह और चौदह, तो उसका रेशियो निकालेंगे क्या आ जाएगा, चार अनुपात नौ अनुपात सात। ये इसकी पूंजी का अनुपात है तीनों की, पी क्यू आर की। बहुत ही मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन था। अब देखिए टाइप नंबर फोर, अब यहाँ पूंजी नहीं दी गई, समय दिया हुआ है सिर्फ। क्या कहते हैं कि ए ने बी से हज़ार रुपये अधिक पूंजी लगाई, लेकिन चार माह पूर्व ए ने अपनी पूरी पूंजी निकाल ली, संपूर्ण पूंजी वापस निकाल ली। यानी कितने महीने के लिए रही उसकी पूंजी, चार माह पूर्व, यानी पहले निकाली है चार माह, तो टोटल बारह माह में से कितने महीने बचे, आठ। बी की कंप्लीट चली है बारह महीने, ठीक है। लेकिन उनका जो लाभांश है, लास्ट में जो उनको प्रॉफिट हुआ वो दोनों का क्या हुआ, सेम, दोनों का प्रॉफिट सेम हुआ है। तो सेम हुआ है तो अनुपात क्या होगा इनका, बराबर, कि जिस अनुपात में जितनी राशि इन्होंने लगाई वो उनके लाभ के बराबर होगी। हमें पता है कि पूंजी और समय का जो गुना करके हम अगर फाइंड करें तो वही उसका क्या होता है, लाभांश होता है। तो यहाँ अपने बी की पूंजी मान लेंगे एक्स, ए की कितनी है, हज़ार रुपये अधिक, यानी एक्स प्लस हज़ार। अब ए की पूंजी तो आठ महीने लगी है, बी की लगी है बारह महीने, तो एक्स प्लस हज़ार को तो आठ से गुना करेंगे और एक्स को किससे, बारह से, और दोनों का लाभांश समान है तो क्या आ जाएगा, एक बटा एक, दोनों का लाभांश एक एक। तिरछा गुना करेंगे, एक्स का मान कितना आ जाएगा, दो हज़ार। उसने ए की पूंजी पूछी है, ए की पूंजी है एक्स प्लस हज़ार, यानी कितनी आ जाएगी, तीन हज़ार, सिंपल। अब आगे देखिए मोस्ट इम्पोर्टेंट क्वेश्चन, जो कि ऐसे ही क्वेश्चन स्टार्टिंग के अंदर, पहले ये टेंथ क्लास के अंदर उनमें छोटी क्लासों में हुआ करते थे, लेकिन अब जो है ये टॉपिक वहाँ से काफ़ी सालों से हटा दिया है साझा का। देखिए एक्स वाई एक व्यापार में बीस हज़ार और दस हज़ार रुपये लगाई, छः माह बाद एक्स ने पाँच हज़ार रुपये और दो माह बाद तथा इसके दो माह बाद आएगा यहाँ, इसके दो माह बाद वाई ने पिचहत्तर सौ रुपये और लगाए। तो देखिए छः माह तक तो उसका एक का तो एक्स का चला बीस हज़ार और अगले छः महीने पाँच हज़ार और बढ़ गए यानी पच्चीस हज़ार। तो यहाँ क्या लिखेंगे, बीस हज़ार इंटू छः प्लस पच्चीस हज़ार इंटू छः, टोटल करेंगे दो लाख सत्तर हज़ार। इसी प्रकार दस हज़ार रुपये पहले वाई ने लगाए कितने माह के लिए, आठ माह है। आठ माह कैसे कि छः माह तो एक्स ने लगाए, उसके दो माह बाद वाई ने पिचहत्तर सौ और लगाए, तो यानी आठ माह तो उसके दस हज़ार चलते रहे। फिर अगले जो चार माह बचे उसके अंदर उसने सत्रह हज़ार पाँच सौ रुपये लगाए। तो इसका जो टोटल आएगा बारह माह का वो आएगा एक लाख पचास हज़ार। दोनों का रेशियो निकालेंगे अपनी, कितना आ जाएगा अनुपात, नौ अनुपात पाँच, यानी टोटल कितना आ गया चौदह। अब वो कहता है वर्ष के अंत में इक्कीस हज़ार रुपये लाभ हुआ तो एक्स का लाभ यानी पहले वाले का। अब अनुपात टोटल कर लिया हमने क्योंकि कुल लाभ दिया है, एक्स का अनुपात है नौ, तो नौ बटा में कुल कितना आएगा चौदह गुना में इक्कीस हज़ार, तो टोटल कितना हो जाएगा एक लाख सॉरी तेरह हज़ार पाँच सौ रुपये। तेरह हज़ार पाँच सौ रुपये एक्स का है हिस्सा और बाकी जो बचा वो किसका है, वाई का हिस्सा है। तो यही पांच टाइप थे, इससे अलावा आपको कुछ भी करने की इसमें ज़रूरत नहीं है। इन टाइप्स को आप अच्छे से कर लें। और आपके लिए जो क्वेश्चन है जैसे कि हर बार होता है हर एक वीडियो में, और वो क्वेश्चन आपके सामने है। और आपको वीडियो कैसी लगी ये ज़रूर बताएं कमेंट करके, और वीडियो को शेयर करें जितना हो सके, और इस क्वेश्चन का आंसर आप डिस्क्रिप्शन में या कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। क्वेश्चन है ए बी ने कुल पूंजी की एक बटा दो और एक बटा तीन भाग लगाए, शेष भाग सी ने लगाया, वर्ष के अंत में छियासठ हज़ार रुपये का लाभ हुआ तो बी का लाभ पूछा उसने। ऑप्शन है ग्यारह हज़ार, बाईस हज़ार, छः हज़ार या बाईस सौ रुपये। आज की वीडियो में इतना ही है। साझा के पांच ही टाइप हैं मोस्ट इंपॉर्टेंट जो मैंने करवा दिए हैं विद एग्जाम्पल, आपको एग्जाम्पल की टेंशन नहीं है। प्रैक्टिस के लिए आपके पास एक क्वेश्चन है, अगर आप और चाहते हैं तो लास्ट में अबाउट के अंदर चैनल के व्हाट्सअप लिंक दिया हुआ है, व्हाट्सअप का नंबर दिया हुआ है, आप वहाँ कांटेक्ट कर सकते हैं। फेसबुक का पेज का डिस्क्रिप्शन है वहाँ, साथ ही साथ अपनी कम्युनिटी टैब भी आ गई है, उसके अंदर डेली के एमसीक्यू पूछे जाते हैं साइकोलॉजी के, तो आप वहाँ भी ज़्यादा से ज़्यादा कोशिश करें एक्टिव रहने की। Thank you for watching.